20 जिस फेज की हम बात कर रहे थे अब आलमोस्ट हम उसी फेज में एंचर कर गए हैं उन टिक उन बॉक्सिस को चेक करना होगा जिंजिन में आतियात पराखनी की जब्रत है निक देखें दो बच कर चौप 25 मिनिट हो गया मतलब टेक्निकली आल ओके अब यह कह सकते हैं अब र सब्सक्राइब कोई डाउट नहीं है टेक्निकली आल ओके हो गया है हमार साथ सपना बिश्ट जो हैं वो जुड़ चुके हैं सपना जो अभी आदिते जिकर कर रही थी मैं भी वह जिकर कर रहा हूं अब सवा सो करोड हिंदूस्तानियों की जो उमीद है वो अब मैला शक्त सब्सक्राइब के कंदों पर हैं अब रितू करिदल मिशन डारेक्टर वो ही तै करेंगे अब क्या होगा है हां जी हलो सपना आवाज आ रही आपको मिरी हां जी हां जी मुझे आपके आवाज आ रही है मैं कहरे हूं सपना अब महिला शक्ति के हम लोग बात कर रहे थे अब आखरी जो है बीस मिनिट बाकिए टी ट्वेंटी जिसको का जाता है रितू करिदल मिशन डारेक्टर हां जी सवा सव करोड महिला मतलब सवा सव करोड देशवासियों की जो उमीदे है वो एक महिला के कंदे पर है वो इतै करेंगे अब क्या होगा जी बिल्कुल सही का आपने महिला सशक्ति करण का ये एक बहुत ही अच्छा उधारन है कि आज देश के चंद्रयान टू को लांच करन होगा और कोई भी बिना किसी दूर घटना के बिना किसी कभी होके ये अच्छे चंद्रयान टू लॉंच हो जाएगा अपनी अब्चेक्टिव को फुल्फिल करेगा बिल्कुल और यहां पर बहुत इंट्रेस्टिंग हो जाता है ना अमन सच्छन जी आपको भी लेकर आना चाहते हूं बलकि सभी गयस को लेकर आना चाहते हूं यहां पर बैया शिव का दिन है आसावन का पहला सोमवार है नारी शक्ति है शिव और शक्ति जब साथ आते है तो क्या होता है मुझे पताने की जरुवत नहीं सचित बिल्कुल फिलोस्फिकली बोलें तो और एक और इंट्रेस्टिंग पॉइंट है शिव का भाल और चंद्रमा मतलब कितना संयोग है अपने आप में अब तो आप यह जो गह रहे हैं कि सोम चंद्रमा का देना तो यह पिछली बार भी सोम वार के सुभग तो इसके लॉंचिंग देलिब्रेंट ही रखा गया कि यह वह सकता है यह अपने आप में इंट्रिस्टिंग है और इंट्रिस्टिंग बनते रहते हैं लोग जो पीछे सा है कि आज सारे संजोग मिल रहे हैं हलांकि हम साइंटिस्ट की बहुत बड़ी परिशानी रहती है कि हम इस तरह के संजोगों को लेकर थोड़ा साइंटिफिक टेंपरमेंट टेंशन नहीं लेते हैं ज्यादा टेक्नोलोजी पर विश्वाश रखते हैं लेकिन फिर भी आ और तीस पर पचास और यह वाओ बली दिखाया रहा है और उसको निकलते वए दिखा रहे हैं और यह देखिए किस तरह से इतने बड़े यह रोकिट को एक क्रॉलर पर रखकर के लेके जाये जाता है यह बहुत ही डेंजऱस टाइम होता है यह भी क्योंकि जरासी वाइबरेशन कुछ दिक्कत जरासा टिल्ट सब कुछ बहुत खराब कर सकता है बहुत सारा पैसा लगा रहता है इसमें आप यह देखिए अब यह यह हमारे पास liner दिख रहा है विक्रम लेंडर जो लेकर के जाने वाला एक्चली ये तो पूरा integrated दिख रहा है यह विक्रम लेंडर रहा है यह उसकी जिए से बात कर रहे थे soft landing यह देखिए कितनी softly इसको land करना है और किस तरह से 12 डिग्री से ज्यादा tilt ना रहे ऐसी जगा पर land करेगा और फिर किस तरह से इसमें से rover भार निकलेगा देखिए एक नीचे उसके लिए एक खुला है deck और roller उसमें से rover उसमें से अराम से रोल करके नीचे आएगा और चार घंटे में नीचे आएगा और इसके solar panel अभी खुले नहीं है नीचे आने के बाद यह signal देगा वापिस अपने lander को lander जब इसको बताएगा कि सब कुछ ठीक ठाक है तो यह अपने solar panel खोल करके सब्सक्राइब करने की तस्वीर दिखाई जा रही है हम चांद के किस तरह से स्थापित होंगे और कैसे दिरे दिरे चांद के ऊपर हमारा जो lander है वह उत्रेगा जिए ओर्बिटर दिखाए जा रहा है यह और्बिटर है आपने So commitment एक और्बिट हम चांद के आसपस रखने वाले हैं इसaja करेगा और उसी 100 किलोमेटर के यही और करेगा देखा हुँए यह बहुत बढ़िया सीमोलेशन समय दिखा red और यह देखिये किस तरह से लेंडर चकर काटके उसके साूथ पोल के उपर जाकर किस तरह से लेंड करेगां नीचे स्कैन गरा है वो देखिए स्कैन हो रहा है पूरा कि कहां लेंडिंग करनी है उसने स्कैन करके वह वेज़ेगा और उपर से दिखाया जा रहा है और वी इसकेंड का भी फरक कहीं ट्राजेक्टरी में नहीं आएगा जो तो बीच की तस्वीर हम दिखा रहे हैं यह चेप यह वाला यह रोवर है यह लेंडर ने लेंड किया लेंडर विक्रम उसके बाद यही प्रक्रिया रहती है वह आखर Спасi 15 मिनिट लेंडर लेंडा किया विक्रम उसके बाद अंदर से रोवर निकलेगा जो डेटा जो इछटा करेगा चौदा दिन प्रिथवी के एक दिन लूनर डे लेंडर के थू करेगा और जो हमारा उसके उपर जो हमारा लेंडर है उसके पास दोनों सिस्टम्स हैं कि वह प्रिथवी से भी सीधा चौदा कर सकता है और और अर्वीटर के थू भी कर सकता है तो जो हैवी डाटा है और जो कम्यूनिकेशन है जो कमांड है वो सिधा-सिधा प्रिथवी से उसको दी जाएगी जो प्रोजेक्ट डिरेक्टर जो महिला शक्ति की हम बात कर रहे थे जब यह लैंड हो जाएगा तो तो वो प्रोजेक्ट डिरेक्टर जो है वह फाथ में लेंगी सारा कमांड की क्या डाटा आ रहा है कैसे रखना उसको कहां मूव करवाना है अगर उसकी कोई जगा बदलनी है जहां पर जाकर कि हमें शोध करने की जूरत है तो जगा वह सब प्रोजेक्ट डेरेक्टर के बढ़े नज़र आ रहे हैं आपने बॉक्स करते हुए आगे जाने मी अगर हम अपनी आम भूल चाल की भाशा में बुले तो आप इसके आसपास का जितना भी एरिया है यह हमारे जो क्राफ्ट है इसके आसपास का जो एरिया है उसमें से जो भी अगर कोई गैस भरते हुए आसपस रह गई है उस सारे को खतम किया जाएगा तो करीब दो मिनट पहले से ये प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी आखरी 10 सेकिंड तो प्रॉपरली काउंट किये जाते हैं असा ट्रेडिशन है कि 10, 9, 8 आखरी 10 सेकिंड तो प्रॉपरली काउंट किये जात करेंगे अपने टीवी चैनल के तूप और हम देख भी पाएंगे क्योंकि इस तरह से लाइफ स्ट्रीमिंग का इंतजार किया इंतजाम किया यह बताने के लिए काफी बहुत जबर्दस मतलब टेक्नालोजी का इस्तमाल कैसे करना है वो अपने हर स्टेप में दिखा रहे हैं जी और सबसे मैज़़ार बात है कि इस बारी जो हमारा ऑन बोर्ड कैमरा है वो भी हमारे को विदिन फर्स्ट वान एड़ाफ मिनट सी ऑन कर देगा क्योंकि जैसे यह शुरू होगा जो सॉलिड रॉकिट बूस जो बड़े बड़े दोजного इसकी साइड में दिख रहे इन एक्पैस्केला shapes की इंशैंदख और तो सारा का सब्सक्राइब का इसका में दो मिनट में जल जाना है और इसके उपर लगे व Pawhen जो हमें एक्चुली इसकी लाउंच और इसकी फ्लाइट दिखाएंगे वह पहले मिनिट के बाद से इस रो हमें शुरू कर देगा हम देखें किती बड़ी संख्या में देखें क्या आम और क्या खास और कोई वहां पर पहुंचे हुआ है इतिहास का घवा बनने का यह मौका है और देखें आप सद्गुरू बैठे हुए दिख रहे हैं तो फिलोसफी से भी लोग और रिलिजन से भी लोग और से आज यकीन म मजद भारत को कोई नहीं रोकवाएगा और पूरी दुनिया की निगाहे इस सखत भारत पर है कि क्या भारत करने जा रहा है पहली बार dependency करने वाला कोई मुल्क बनेगा तो भ tarati बनेगा सॉफ्ट लेंडिंग करने वाला 4 मुल्क बनेगा तो भारत सारी चीजें इस तरह आपने दभू पर और देखिए जो तस्वीर आप देख रहें यह नए वारत की नई उमीद और यह पूर्टाह स्वादेशी मिशन है ती आपके लिए इसमें एक और सबसे बड़ी चीज़ है यह पूर्टाह स्वादेशी मिशन है यह मेक-इन इंडिया फोट्रजेक्ट है च शे गुना साथ गुना खर्चा करते हैं हम अपने लिमिटेड रिसोर्स में आपको वही काम करके देते हैं और आपसे बहतर करके देते हैं और ऐसे लगता तो अब से आने वाली जो है उनको चांद भी ऐसे लगेगा जैसे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है क्योंकि हम एक्चुली स्पेस्टूरीजम की तरफ कदम रखने जा रहा है क्योंकि किसी चीज को सॉफ्टली लैंड कराने का मतलब है जरीज़ पॉसिबिलिटी और बहुत बड़ी पॉसिबिलिटीज भारत के लिए उपने लगे वो जी काउंट डाउन और ने माइनस लगा है देखी बिल्कुल अब माइनस डाला है जी और इंट्रेसिंग बहुत इंट्रेसिंग तस्व की महनत कि इंडियन साइंटिस्स ने 11 साल का इंतजार उन्हें इसके लिए करना पड़ाया चंद्रियान 2008 में हुआ था 2019 अपने बूते इतने बड़े करिश्मे को कडने जा रहे हैं जी सब्सक्राइब टोटल इंडिजीन अगर हम तेरे 14 में जाते तो रशन टेक्नोलोजी स महां से मना हो गया फिर हमने दम उठाया हमने बीड़ा उठाया और सारी बाते हमने पूरी इंडिजनस करके महां पहुंचाई है जब बाहर निकला का उसमें में बालो बताओं शेजुन की पईये हैं उसमें एक में अशोक चक्र के निशान बनी हुए है और एक में इस रोक लोगों है वो चांद की धरती पर गड़ता हूँ चला जागा और वो हमेशां के लिए हो जागा चांद जो बन गया वो जाता नहीं मजाग कर रहे हैं कि इस रोड़ में सीट मेरी है इंदुस्तार वहां पर पहियों से कहेगा बस मेरी टरिट्री आना मत कोई यूए से कोई चाहे ना पर मिशन नहीं आपको से बोल्याइब का जो एक नीती का मंत्र है उसको मेरी देना चाहूंगा जैक किसान जैजवान और जैविग्यान जैविग्यान के भारत के पूरी विग्यान कम्यूनिटी को इस पीट सब थबाई है प्रदान मंत्री लिए इस ने बहुत जी और एक नए भारत की यह यह मंत्र है जिसके जो एक निती गद्शा देर रहा है अभी तो यह शुरुवात है क्योंकि वो सकता है नहीं मुझे बस चार मिनिट का इंत्यार है जार मिन पास से किन शार मिनिट शार से कांडाउं लगता कमोंगा उसके बाद मुझे दिनकर जी की कविताएं कुछ पंक्तियां हैं है कौन विग नहीं सा जग में टिक सके मनुस्य के मगए मानोजब जो लगाता है पत्थर पानी बन जाता है तो हम करके दिखाएंगे अभी तीन मिनिट शालिस सेकंड तीन मिनिट बन तालिस सेकंड तीन मिनिट चवालिस सेकंड बैयालेस और इसी तरह से आखरी कांडाउं टैन नाइन एट सेवन सिक्स भी आपको सुनाई देगा रितु करिधल मिशन डिरेक्टर एतेहास एकपल और आप लोगे से अतेहास एकपल आके सिवन भी नज़र आ रहे हैं सचिन जी और यह नज़र आ रहा है कि अब सब कुछ ठीक है और अभी के हिसाब से लॉंचिंग टै लॉंच हो रहा है और भारत एक नई कहानी लिखने जा रहा है स्पेस की दुनिया में अंटरिक्ष की दुनिया सिवन साब की तो परिशानी जो है वो डिफरेंट है क्योंकि जैसे यह लॉंच करेगा उनको उन 15 मिनट की चिंता शुरू हो जाएगी क्या होने वाला है क्योंकि एक्चुली उसको ट्राजेक्टरी में रखना और उसको ठीक तरह से वो उसको ले जाके और बिट में डाल दे और फिर लेंडिंग हो जाए तब तक शायद सिवन साब को तो नीन नहीं आए तो मैं समझ रहा हूं कि अभी थोड़ी दिर के लिए वो रिलैक्स होंगे जैसी लॉंच होगा और फिर से अगली चिंता में पस जाएंगे तो मुझे लगता नहीं है कि वह अगले दो महीने कि पर दो मिनित के बाद आप वहां पर क्या है सुनेंगे उनने साथारा और एक जीजा ध्यान रखिए गाप अब से दो मिनिट बाद जो होने जा रहे है वो नहीं भारत की नहीं उड़ान और तालिस वे दिन जाकर असल परिक्षा वो भी हुनी है उस पर भी रहेगी हमारी न और इससे लगबग एक सो च्यानवे एक हजा नौसो पैसेट किलो टेन न्यूटन का प्रणोट प्राप्त होता है जो कि लगबग बीस टेन के बराबर है इसके विशे सावेग करीब 442 सेकेंड है सी इंजिन इस प्रणोट के साथ में पगरा को आगे ले जाता है और लगात प्रणोट देनने के बाद में जब इसकी गती 10.296 किलोमेटर प्राप्त होती है तो इसकी इंजिन बंद कर दे जाते हैं उससे में इसकी प्रत्वी से हुचाई लगबग 116.38 किलोमेटर है इसकी 15 सेकेंड के बाद में चैंदरयान दो पगरा को इससे लग कर देते हैं और एक सो सत्तर गोणा 49,060 किलोमेटर की दीरगा कक्षा में प्रवेश कर देता है इस समय हम लांच से लगबग 2 मिनट दूर हैं और आप स्क्रीन पे जो आप देख रहे हैं यह हमारे यहां के डिप्टी डारेक्टर साब बेटे हुए थे और सारे वग्यानिक अपने पैरामीटर को अपने मॉनिटर के उपर में बहुत ध्यान से देख रहे हैं आप इस समय हम लांच से करीब एक मिनट 35 सेकेंड की दूरी पर हैं और यह जो अचितर आपके उपर दिख रहा ह यह दो S200 के बीच में दरवनोदक का L1 तन इंजन है जब इसका प्रजिलन होगा तो यह दोरो S200 इंजन जो की मुक्य रोकेट के दाएं और बाईं और हैं इनका प्रजिलन यहां की कवांड से दिया जाएगा यह जो अलतो इंजन the ground winds are too less. So, when the ground winds are less, then the vehicle is designed to take much higher loads as well. Also, the upper altitude winds have been favorable, which means not much change from the earlier measured conditions. We have a lift-off, we have a lift-off, a perfecting arm on lift-off. Let's keep on with it. ुए , शाराबिटर्स, जैसे की पूचित किये गयेखे, उसे ही पर चल रहा है, रोकेट. अभी हम लोग कोशिश करेंगे हैं कि आयार का इंफरारीड केमरे का वी-वी हमारे सामने आए तो मैं आपको थोड़ा इसके वारे भी बदलाऊंगा जैसे कि वी कोशना की गई है सारे परामिटर्स सामाने हैं The S200 is performing normally and on your screens on the red is the plan trajectory and the blinking dots are the current position of the vehicle. We are about 1 minute 22 seconds into the launch. The S200 develop a total thrust of nearly 6000 kilonewtons and they are loaded with thecam to the power of the car. 205 tons of propellant each on your screen is Dr. Shrivan Chair Minister flanked by Shri Somnath Director of USSC and now we are slowly and steadily reaching a phase where the L-110 ignition will happen L-110 agent started now we announced that the L-110 which is our second rocket it's ignition it's two engines and it's a and it's a fragilisant and it's a fragilisant we have to change the L-110 performance normal S-200 separated performance normal close loop and it's a fragilisant 10 seconds after the S-200 separation the vehicle is now under close loop guidance the L-110 performance is normal the L-110 is a twin engine powered high thrust version stage with a specific impulse of 293 seconds the on-board cameras capturing the S-200 separation now the heat shield separation will take place and again from our videos on-board you will be able to see the heat shield separation from the vehicle from the vehicle beautiful view of the two halves of the fairing separating from the launch vehicle L-110 performance normal L-110 C-E-L-110 and it's a fragilisant and it's a firm अपल ये भारत की पहरत की उड़ान भारत के गार्व की उड़ान दो जो रौकेट है वो भी अलग हुए अब आप इसको कह सकते है पूर्ण तहा स्वधेशी चंद्रयान 2 पूरी तरह से सफल रहा है लाँचिंग जो है प्रक्षेपन जो है लाँचिंग जो है वो पूरी तरह से सफल रही है और उसके बाद आगे की जो पूरी प्रक्रिया है पहले प्रेथिवी की कक्षा में और उसके बाद चांग की कक्षा में और उसके बाद 48 वे दिन जाकर जो लेंडर पराकरम है वो ले तो बाइसाब पूरे तरीके से जोश में फिस्ट पंपिंग और पता नहीं क्या क्या हों सर आपी बया कीजिए आपके भी पूरे देश को बढ़ाई पूरे राश्ट्री गवर्ब का समय है और यह सफलता ना सिरफ यह सफलता की उमीद है बलके कल अश्वासन दिया इन्होंन है चेरमेंजी ने और कहा सब्ड़ कि सफल होने जा रही है इसमें कोई संद्धे नहीं है तो अब ये जो है कई लोगों को स thanks spectro Customer मैं और दिग्यान को सिलाम है विग्यान को सिलाम है और इस नीतिगत यर्र वैसिले को से लाम है तो किस किस बात को प्रॉण किया जाए और ये बहुत ही और सभलता जो है आगे मिलेगी इसमें कोई संदे नहीं है कोई संदे सर बहुत इमोशनल हो रहा है सचर जी बिल्कुल बहुत इमोशनल मुवमेंट है यह दो मिलियन पार्ट इस रॉकिट में जो हमें दिख रहा है जिसको हम बार बार रॉकिट बोल रहे हैं दो मिलियन पार् प्राप्ट होता है और इसका विशिस्ट आव एक करीब करीब 442 सेकेंड है अब ये इंजिन उपगरा को इसकी कछा में ले जाएगा और ये लगबग उसके बाद ये इंजिन बन कर दिये जाएंगे और उसके 15 सेकेंड के बाद में उपगरा उससे अलग कर देख रहे हैं इसकी एल्टीट्यूड करीब 199.9 किलो में और जो टाइम करीब 390 सेकेंड का हो रहा है और इसकी एल्टीव विलास्टी करीब 4.6 किलो में लिए। आपको बताया गिया हमारे रेंज आप्टर्टर्टर्टर के किरा स्टेज की जो पर फार्मेंस वो सामान है मैं यह आपको बताना चाहूंगा कि क्राय स्टेज की लंबाई लगबग 13.5-43 मीटर होती है और इसका डायमेटर इसका व्यास करीब 4 मीटर है और इसका वेट करीब 32.10 की आसपास रहता है और इसमें प्रॉफलेंट करीब करीब मठाई 10 उसमें फिल करते हैं और इसका बंड समय जो है उचेसो सेतालीजिसमलोग होत सेकंड का है और इसमें फिल करीब 116.5-155 किलोनीटर का प्रॉफलेंट करता है और इसका विस्स तॉफलेंट सेकंड सेंद नवीजिस्टाव होती है और हो बिसे लोगी चंद्रयान 2 बाहा है कि अर मुषिव ए लोर्म, राइस्टेmayन करंद निन कर्षा है कि अचन्रयान 2 बसके अर्बेंट्य।, लिए था सिर्टेज करने लोर्म करेंटे लो कि षंदेता बीन मने थेंटर, विए तょ जकाफ्टे माना झाथ हैक। आपरीज अट्रिज परीज परीज रटिज दियुक्ड टॉट्ट रुटाट जिए लगे टो जिस वान पूंप्रिजु तो इस नॉट्रिज आप एपूंप टॉट। मूंप टॉट बड़ती परीज इस वान आप एल्टीए आपोड़ गटिए लुका। इओज में मारे 6, 11, 16 and 19 अरूंग अरूर्ट औरूर्ट अजया स्वोंग सप्थ ये स्वय प्रिए थास्टविय freuen औरूर्ट घजया जविए प्रिए तेज़ जामने कप्वेश् औरूर्ट लखने तारूर्ट अजया प्राय। अरूर्ट पád ली थार्गी के दिन लीजरी के प्र aux फिरतो सकक्राइब लीजरी को लिदीते का लोती एली धन liraबर press बादि वरैब रुटाव डुटflows । Memo export हो और व्हुन होग हो सभूरेड пошत 10 क्यूंग जच भ्यूक। कि यह टेज्चरतर नोचिर अंसर दीजू कि लुटहें आप्यूतर विट्व खूचैनला खरागाम het reign विछ 10 क influence 0 कि 252K क कि अनुक संब Kyuh daugu οकि हैं ईयुट। शूनर लान शीर बिख自己 temperature 2 6 100 km, in preparation of soft landing on Moon near its south pole. All the dates mentioned by me are in the Indian Standard Time and arrived by our calculations based on chosen landing site and the conditions required for the same. Finally, on 7th September at 2.58 AM Indian Standard Time, the Vikram lander and the lunar rover Pragyan will soft land on Moon with a velocity of 2 m per second and after final checks, the 27 kg lunar rover Pragyan will be deployed on lunar surface. Pragyan will have a life of 14 Earth days which is equal to one lunar day. Chandrayaan 2 has a mission life of one Earth year. All the three bodies that is the Chandrayaan 2 orbiter, the Vikram lander and the Pragyan rover will conduct valuable scientific experiments in the service of our country and mankind. This is our and the orbiter, lander and rover. The orbiter will put the moon in the sky. It will be set of The lander and the Chandrayaan 2 will Vikram के बीच में संक्यत रिले करेगा इस आर्बिटर का वजन करीब 2390 किलो गराम है और ये 1000 वाट की पावर जनरेट करेगा इसकी मिशन लाइब करीब करीब एक साल है और ये 100-200 किलोमेटर की लूनर पोलर अर्ट विट में चकर लगाएगा लेंडर जिसको कि हम विक्रम के नाम से भी कह रहे है ये इसका वजन 1430 किलोगराम है और ये करीब करीब 650 वाट की पावर जनरेट करेगा इसकी मिशन लाइब एक लूनर डे के बरावर है जो की 14 पृत्वी के यानि अर्थदेस के बरावर होता है रोवर जिसको कि हम प्रग्यान के नाम से भी प्रग्यान का नाम भी दिया हुआ है ये करीब करीब 27 किलोगराम का है और पचास वाट की पावर जनरेट करेगा और ये मिक्नम डिस्टेंस करीब करीब 500 मीटर अपने 14 दिन के प्रवास में इसको टै करेगा और प्रग्यान के अथे एक भी बखल प्रभ खुशन नहीं क्रावोत है एक अफजिए पहुआ नहीं तर कि मजसे घ्यक्तित किभे भेंग जे नहींगमर्णावते स्थित्टीराईश किवेड़े से विफवेट तर नहींग जयी हो है जब एgt, तर लिवाओ एक विए नहींत थी श्यक्तित किः ़िए पयूब हैंगी कि अवेब भी रिए टांग से फजिस्ट थांडित अधडिशिकिन अप्डिरी टेस्ट लिए लेश्य कि एंगिकिन निए इनाग। कि पताथ जτοंट गिकार जिएथ कि थे डिए ठाली कि यवान कि अ. हैट स्विफद universities out एente 10 फinks पतावब जो तो अधन अधन रप्राइबno गच्डेट कएको अधन जद तक है फिर आ प्राइब यहार बहुत को लिए कि वीदक लिए करेंगे यहार इंद सकते हैं लेटर इन दूनर अर्बेट, इसमें जो अन बोड पर कैमरा लगा हुआ है, उसके सैटलाइट का चितर आपके स्क्रीन के उपर में दिखा रहे हैं, और इसमें हम लो करीब 926 से किंड लांच से हो गया है, और हम बहुत करीब पहुंचना है है, जबकि ये सैटलाइट का जो ह मारा क्राइट इन उसको शटाफ का कमांड दिया जाएगा, उसे हम लोग बहुत ही पास में आगए हैं, और आप अपने आप स्कीन पे देख रहे हैं गे समय जाए निमिशन किया हुआ चितर जिस्पे की क्राइट इन और सके वा वा गड इसके वाग से लिखाएट लागा ह श्रिज श्राव कमांड गुंड एशेड आव और दो नॉषण श्रावित्स ने की अधावे रहाए अम्सेड घ्राव एज़ आव अधाव दिए पान आव इक हुड जय और भी आवयनों प्रैब करें हो डीसके टों रहाब है। सब्सक्राइब कर दिया गया, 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 सब्सक्राइब कर दिया गय जाहिर सी बात है पूरी दुनिया जिस पर टक टकी लगा कर नजरे रहा कर देख रही थी आद यह देखिए यह इन वैज्ञानिकों ने यह इन सेनिकों ने वो कर दिखाया है और गर्व से सीना चौड़ा इन तस्वीरों को देख करके इस इत्यास बनने को देख करके नजरे एक सेंक्रों सेंक्रों घंटों की महनत और एक दुसरे को गले लगा करके मुबारक बात देते हुए इस सेंटर में दूसरे को यह विज्ञानिक सचिन यह भैनत नहीं यह 11 साल के इनकी तपस्या है यह वो कंदे हैं जिनोंने 1.3 बिलियन होप्स को अपने कंदे पर कैरी किया है यह वो मिशन है जो कंप्लीटली मेड इन इंजिया है यह वो मिशन है जिसकी अभी आपने सक्सिस्फूल लांच देखी है और आज आपके इ आने वाली जेनरेशन से कहेंगे जब इस मिशन को अंजाम दिया था इसकी लांचिंग हुई थी तो हमने उन लाइफ तश्वीरों को देखा था हम उसे पेहास के गवाबने थे सचे अभी के लिए अगर मैं एक बात कहूं तो पॉफेक्ट पॉफेक्ट और इसको आप कहते अगर देख रहे हूं जो इस तो दिखा रहा था तो जो प्रजेक्टिट ट्राजिक्ट्री थी एक्जाट्ली उसी पे हमारा रॉकेट बिलिंग करता हूँ चल रहा है बिल्कुल हिला नहीं कोई कोई डिफेक्शन नहीं थी बड़े अराम से वो उसी पात को फॉलो कर रहा और बिल्कुल जो हैना पर्फेक्ट लाउंच और पर्फेक्ट टाइमिंग के सब्सक्राइब करेंगे था इस पात मैंने लुटी बड़ेग्ट एप लोगों अभी का मंच है सर अप्लीटली आप लोगों का मंच है आपी को सुनना जा आप लिए अधिये अभी कुछ पर आप लिए अधिये अध्रेस भी करेंगे does not onlyERS is going to address us so from my side we say goodbye to you and please stand by for Dr. continue today is a historical day for space and science and technology in India I am extremely happy to announce that GSLV Mark III vehicle successfully injected Chandrayaan-2 in the defined orbit. In fact, the orbit is 6,000 km more than what are intended is better. That way, the satellite people have more life, more fuel, and for playing with the universe. Actually, it is the beginning of a historical journey of India towards moon and to land at a place near South Pole to carry out scientific experiments to explore unexplored. In fact, after a serious technical snag we had and we fixed that technical snag, now ISRO bounces back with flying colors. Immediately after the technical snag observed in an intelligent way, one week back, the entire team ISRO was seeing the action. In fact, next 24 hours, the work done in the center was mind-boggling. And quickly, the vehicle was brought back to normal and identified the root cause of the technical snag, corrected it. Everything happened in 24 hours. In the next one and a half days, the required tests were conducted to ensure that the corrections made was proper in the right direction and we confirmed. And after that, the vehicle is handed over to the management for taking further action. If you are saying this particular mammoth task is possible or it is only because of the very, very hard work by the team ISRO, especially engineers, technical assistants, technicians, supporting staff of SDSC, VSSC, LPSC, and IPRC. In fact, they are working continuously, forget about their families, sacrificing their interest, but non-stop mode, they worked to ensure that the snag is fixed properly. In addition to that, the expert team constituted was really on the job for the last seven days so that it will ensure that every system should function properly. And it is my duty to salute all the people who have done the work, make it happen successfully. Now, regarding this vehicle, also as a special for this mission, in this mission, GSW-E Mk3 performance has been increased by 15% more than the earlier mission. Thereby, now the Mk3 is approached 410 capability to GTO as we designed. My compliments and congratulations to the launch vehicle team for really doing excellent work to enhance the performance capability of the vehicle. Now, if you are talking about Chandran 2, this is actually three satellite missions stacked in a single launch vehicle mission wherein two systems are not known to us. First time we have developed, that is, lander Vikram and rover Pragyan. Let me tell one more thing. I would say that last one and a half years, the satellite team really burned midnight oil to make the Chandran 2, as per the suggestion given by the National Committee, almost reworked the entire spacecraft last one and a half years and they worked without any gap. They made it and brought to the launch. My best compliments and congratulations for the satellite team for bringing the Chandran 2, the launch pad, at the earliest. My dear friends, now, having injected the satellite or Chandran 2 in the intended orbit and in better than that orbit, whatever the satellite team wanted to do tomorrow, the launch vehicle done today to you. And your earthbound maneuver is going to be an additional bonus for you. That way it's good. Now, the mantle is given to satellite team or Chandran 2 team, mission team. They are going to have to do the 15 very crucial maneuvers in the next one and a half months and finally bringing the Chandran 2 around the moon to place. After that, the D-Day will come. On that day, we are going to experience 15 minutes terror to ensure the landing is safely near South Pole. and to carry out the project of this magnitude, definitely the credit must go to the team ISRO along with the contributions from the review team, quality personnel, as well as industry. All of them work together to ensure that the success of this mission. Let me thank all of them for giving wonderful contribution to ensure this, the Chandran 2 mission is successful. For this mission, we are waiting for a long, not only ISRO, not only India, the India globe was waiting for this particular mission success. Now we achieved. And let me once again congratulate to all the team ISRO members for doing wonderful work. My dear friends, our task is not over. Now, the mission team, Chandran 2 mission team is going to work on Chandran to bring and land near South Pole very, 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 very quickly they are going to do. At the same time, already we have taken review today to talk about next mission and the Kato 3 mission and next series of missions we are going to have in this year. And I am sure that, as usual, the ISRO will work together and take this, the task and ensure that we are always successful and meet the demands as given by the management. Once again, I profusely thank all of you for this excellent success because the success is coming after a call-out. They are always giving speed. The speed is not small. They are giving double speed. And Chandran BD is now very happy because whatever they are going to do tomorrow has already happened today. So, there they are happy and we will work together and we will ensure that we are making the Indian flag flying high in this specific technology area. And thank you as well as Jai Geen. Thank you very much, Jai Geen. Thank you very much, Jai Geen. Thank you very much, Jai Geen. And you get that Jai Geen. Yes feeling. Yes feeling. Yes feeling. Yes feeling. He was on the side of Jai Geen. He was on the side of Jai Geen. He was on the side of Jai Geen. And I am waiting for now. And I am waiting for now. That feeling. He was on the side of Jai Geen. He was on the side of Jai Geen. And even though Jai Geen he was on the side of Jai Geen. But he has not seen more emotions. Good manager. Good manager. Two. One. Zero. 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 Zero.